वाहिबुरुजी का खालसा वाहिबुरुजी की फते आओ गुरुबानी सिख्ये दी किष्ट नौमी पाग इड़ी विच सारियां दा निगा स्वागत है पाग एड़ी विच असी मूरत तत्यनु अंकड अते मूरत तत्ता मुक्ता दी विचार कीती सी इस पाग विच असी मूरत शबद जेरे तत्यनु सी आरी लगी होई है उजदी विचार करांगे मूरत दा इक अर्थ है मूरती बुत अकार अते मूरत दा ही दूसरा अर्थ है शरीर, देह, जीव, मनुख अते तीसरा अर्थ है सरूप, हस्ती, मुझस्मा जेनुवसी अंग्रेजी विच एपिटोम या एक्जम्पल वी किन्ने हां और हुन गुर्बानी विच इस शबद दी विचार करिए अते गुर्बानी विच ए शबद तिन्नों ही अर्थां विच आया है पाखान गड़ के मूरत कीन्नी देखे चाती पाओं जे ए मूरत साची है तो गड़न हारे खाओं इथे मूरत दा अर्थ है बुथ, पाखान दा अर्थ है पत्थर पत्थर, ते गड़न हा लगए मूर्थी काड़ाँ पगर कीवीर जी बानी मस्केंदे हणि की पत्थर नूं गड़के पत्थर नूं ते गड़न हारे मूरत काड़े ञखां इस पत्थर मूरत काड़ियों मूरत धे पैर रख्या होया है सिद्धे स्वष्ट शब्दां विच बुद्परस्ती दा मूर्ती पूजा दा खंडन है मन माया में रम रहेओ निकसत नाहिन मीत नानक मूरत चितर जियूं छाड़ित नाहिन पीत पीत दा अर्थ है कंद दिवार रम मैंने रमया होया खचित होया होया जुड़या होया मन माया विच इमें जुड़या होया है जिवें की किसी मूर्ती दा चितर जिड़ा की कंद उते उक्रया होंदा है वो कंद दू नहीं छड़दा इसी तरह ए मन वी माया विच इस तरह जुड़या होया है ते हे मितर ए मन माया विच जो निकलनू त्यार नहीं है ते एही कारण है कि इस मन दा परमात्मा दे जस विच परमात्मा दे नाम सिम्रन विच एदा मन नहीं लगदा औहुन मूरत दा जो दूसरा अर्थ है शरीर, मनुख, जीव वोदी विचार करिए सहस्तव नैन, नन नैन है तोईको, सहस्मूरत नन एक तोही सहस्पद बिमल नन, एक पद गंदविन, सहस्तव गंदिव चलत मोही सहस्दा मतलब है हजार, नैन्दा मैंने अक, ते नन मैंने नहीं ते पद मैंने पैर, बिमल मैंने साफ, सोने, ते गंद मैंने नक, ते चलत मैंने खेड, कौतक हे वाहिगरुजी ट्वाडियां हजारां अक्खा हन पर फिर भी ट्वाडि कोई खास अक्ख नहीं है ट्वाडियां हजारां मूर्ता हन अर्थात सारे जीवां विच सारे मुनुक्खां विच तुसी व्यापक हो पर ट्वाडि कोई खास एक मूरत नहीं ट्वड़े हजारां ही सोने चरण हन पैर हन पर ट्वड़े कोई खास पैर नहीं ट्वड़ा कोई भी नक नहीं पर ट्वड़े हजारों नक हन हे वाहिवरुजी ट्वड़ा इही कौतक ट्वड़ा इही चलत इही तमाशा जड़ा है मेनू मोहित करदा है मेरा मन मुहा गया है मैं टोड़े इसको तक तो हरान हा कि तुसी सारेयां मिच व्यापक हो के भी सारेयां तो निरलेब हो इसी सिदांतनों एक होर जगा इना शब्दा मिच परगट कीता है सहस नेतर, नेतर है प्रब को प्रब एको पुर्ख निरारे सहस मूरत, एको प्रब ठाकुर, प्रब एको गुर्मत तारे नेतर मैंने अखा निरारे मीस निराले निरलेब ते तारे दा मतलब है पार करदा है वो वाहिगरू दिया हजारों अखा हन, हजारों नेतर हन पर एदे बाव जो दी वो परमात्मा अपने आप एक एकला है पते निराला है निरलेप है उस परमात्मा दिया हजारों मूर्ता हन पर उठाकुर आप एक है वो इना मूर्ता तो निरलेप भी है क्यों वाहिगरु आप ही है जो अपने जीवानों गुरुदी मातरे नाल जोड़के पावसागर्तों पार करदा है। कोई बंदे जो बहुत इंसाफ पसंद होए तक जोड़के पार करदा है। बंदे मुझस्मा जे किसी मुनुक विच कोई गुण परपूर होए बहुत जादा मात्रा विच होए ते असी एवला शुबद वर्त दे हां सौ दिखिए सत्गुर्व देव पर तक हर मूरत जो अमरित बचन सुनाव है नानक पाग पले तिस जनके जो हर चरणी चितलाव है जो सत्गुर्व है वो पर तक तौरते जहरा तौरते हरी परमात्मा दी मूरत है हरी परमात्मा दा एपिटोम है, हरी परमात्मा दा मैनिफेस्टेशन है, क्यों? क्योंकि ओ गुरु आत्मिक जीवन देन वाले परमात्मा दे सिफ्त सला दे बचन सुनोंदा है हे नानक जेडावी मनुख गुरु दे अमरित बचनानू सुनके, हरी दे चर्नानू अपने चित नाल जोड़दा है, अपने चित विच अरी दे चर्नान वसोंदा है, हे नानक उस सेवक दे पाग बड़े चंगे हुंदे हन सत्गुर की मूरत हिर्दे बसाए, जो इच्छे सोई फल पाए, साच्चा साहिब किर्पा करे, सो सेवक जमते कैसा डरे हे पाई, जेडा मनुख सत्गुरु दी मूर्ती नू हिर्देच बसोंदा है सत्गुरु दी मूरती गडिये, सत्गुर संतोह दी मूरत है, सत्गुर शांती दी मूरत है, सत्गुर सीतल्दा दी मूरत है, सत्गुर तरम दी, तीरज दी, गुना दी, नाम दी मूरत है सत्गुरु दे बचन ही सत्गुरु दी मुरुत है अर्थात जेडावी मुनुख सत्गुरु दे बचनानू अपने हिर्दिच वसोंदा है वो सत्गुरु को लो मन इच्छे फल प्राप्त करदा है ते ऐसे मुनुखते साचा साहिब सदा थिर परमात्मा ऐसी किरपा करदा है कि उस सेवक नू फिर जमादा कोई डर जड़ा है वो नहीं पो सकदा वो दा मौत दर डर चुकिया जन्दा है गुर की मूरत मन मैत्यान गुर के शबद मंतर मन मान गुर के चर्ण रिदय लेतारों गुर पारब्रम सदा नमस्कारों गुरुदे शबदान दे राही नाम मंतर नू मन विच पक्का कर ए गुरुदे शबद ही गुरुदी मुरत है ते गुरुदी मुरत दा अर्थात गुरुदे बचना दा मान विच त यहान कर अपने त्याहान विच हर विल्ले गुरु दे शब्दानू, गुरु दे बचनानू, गुरु दी हस्तीनू, गुरु दे जड़े गुणान, तीरज, सीतलता, निर्वैरता, निडरता, संतोख इना दे विच अपना त्याहान जोड के रख ये पाई, मैं ते गुरु दे चर्णानू, अपने हिर्दे विच हमेशा टिका के रखदा हाँ, अते गुरु नू पारबरमदा रूप जानके सदा सदा नमस्कार करदा रिन्ना हाँ सो गुरु प्यारेओ ऐसी विचार, मूरत दी, शबद दी, जड़ेगी तिन सुरूप, तिन रूप, जड़े तत्या अंकड, तंता मुक्ता ते तत्या सिहारी गुरु बरंसा विचाये ने सो इस शबदी विचार असी दो किष्टा मेंच कीती है, आस करते हैं, आप जी इस उद्धम तो लाहल होगे, अपने कीमती विचार कमेंट सेक्शन मेंच लिखके जरूर दसना जी, आप सारे अंदा बहुत बहुत तनवाद वाहि गुरु जी का खालिसा वाहि गुरु जी की फते